प्रिशासन की सख्ती के बावजूद भी फतेहबाद इलाके में पराली जलाने की घटनाएं थमने का नाम नहीं ले रही हैं। सरकार की सेटिलाइट तकनिक हर सेख के जरिये जिले में अब तक 1276 स्थानों पर आग लगाए जाने की सूचना प्रिशासन को मिल चुकी हैं। जहां अब तक पराली जलाने वाले 456 केसानों पर केस दर्ज कर उनसे करीब 1170,000 रुपे जुर्मना वसूल किया गया है। किर्शीव विभाग की ओर से लगातार केसानों से पराली न जलाने की अपील की जा रही है और स्कूली वच्चों को साथ लेकर गाउंगाउं जाकर किसानों को पराली न जलाने के प्रती जागरुक किया जाएगा। इसी के चलते आज DC ने जागरुकता वाहन को हरी जंडे दिखाकर रवाना किया। हम अब भी बहुत प्रियास करें पहले भी हमने जो आवेरनेस का एमफेव लगाये थे और आज हमने DC साब की फ्लैग ओफ जो हमने तीन वेने हैं जो की हैं जो बलोक भुना, बलोक नाकपूर, बलोक रतिया और बलोक फतेबाद में घुम घुम के गाओं में किसानों को इस ब जो स्कूल के बच्चे हैं उनसे जागरुकता रेली है वो निकालेंगे और जिसमें जो टोटल जो हमारे लगबग जो जिले में जो 62 जो प्रोग्राम है वे होंगे उसमें जो यहां जो बोडिया खेडा जो स्टेडियम है उसमें जो मुखेती थी DC साब होंगे जो आठ सबी उप मंडल के अंदर जो SDM से और CTM मैडम है वह भी जो रेलियों को फ्लैग ओप करेंगे और मारे यह लक्से है कि कल जो हम लगबग जो सबी जो मारे एरिया है जहां जहां जो पैटी ही जो ग्रोइंग होती है वहां पे किसानों को और बच्चों के थूरू जो जागर अनुसार जले में 1246 स्थानों पर फायर लोकेशन मिली है हाला कि 2020 में 176 61 स्थानों पर फायर लोकेशन आई थी साथी उन्होंने बटाए कि किसानों को लगातार पराली प्रवंधन करने वा पराली न जलाने को लेकर जागरू किया जा रहा है जिले में अब तक 456 किसानों को पराली जलाने पर 11,70,000 रुपे का जुर्माना कर उनसे राशी वसूली गई है और किसान पराली ना जलाएं इसके लिए सभी खंड वा गाउं इस्तर पर स्कूली विद्यार्कियों को साथ लेकर कारिक्रम आयुजित किये जाएंगे और ये कारिक्रम जिले में 22 थानों पर आयुजित किये जाएंगे फतेहबास से रमेश कुमार, पंजाब केसरी टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद